हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफ्टेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ असलावले कुम हज़रात, आप देख रहे है हज़रात, और मैं हूँ काशवारत जी है और मैं हूँ सलीम अफरीदी और मुझे भी देखते हैं काशव के साथ क्या बात है, सिर्भी आज आज अपने खमाटीन हज़रात क्यों ही लो लो लुग अछिए आज मर्दों वाला शो है तुमने फ्रेंच भी रखी है तो फ्रेंच क्या एतराम में खवातीन बनता लिए है तो इसके बारे में कुछ एका जुमले है लेकिन फिर में आफ दे रिकॉर्ड आपको चुटी चुटी है कि वह तो यह चुटी होगी है निक है वह इबतिदा है अ कि में अब है बहुत सारे स्टी को देखते हैं बहुत जादे पौलिटीशन को देखते हैं और कुछ लोग ऐसे होते mechanics जो showbiz वाले जादा होते मुक्त जिदगे मुक्तलिफ से उनका तालुब हुआ है उनका जिका है है शोबा हाय जिंदगी से होता है और अक्सर यहां से जाने के बाद हाय हाय रिखते हैं कि आज हम इन दोनों की बातों में आकर क्या जवाब दे भीठे थे और फिर लोगों को बीवी को बच्चों को क्या मूं दिखाएंगे लेकिन आज जो हमारे दरम्यान शखसियत है वो यकिनन एक बड़ी मादबर शखसियत बिलकुल जी और की वो शक्सियत जिन्होंने ना सिर्फ वजीर दाखला की तोर पर अपने खिदमात सरा अजाम दी है बलके गवर्नर सिंड की तोर पर भी बड़े जो है वो कड़ी जिम्मेदारिया अचा और मुटलिफ समाजी शुबा में वो खिदमात अजाम देते रहे हैं लेकिन वो जो र वो बड़ा आलम है जी हाँ पाकस्तान की मुस 사ला वार्फ जाराइर्ट है और जिब रिटायर हूए तो एज़लिफ्टिजन गैरल रेटायर हुए और पर अन्होंने अपरी सारी जिनदेगी जो बाकी की बी जिन्देगी शिर्फ किया है पाकस्तानी घौम को फलाही होआई और फिर जाहर है वजीर दाखला और एजे गवर्नर सिंदे आईए उनसे जाती बुला कर पूछते हैं कि उन्होंने किन किन शुबे में कितना कितना आर्सा खितमात अंजाम दी और बायसियत एक फौजी के कितनी जंगों में हिस्सा लिया जी बिलकुल तो आईए आपको जी वालेकुम असलाम सरी असलाम अलेकुम जी मुहिन दीन हैदर सार माशाला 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 साबिक वजीर दाखला वफाकी वजीर दाखला साबिक गवर्नर तो क्या साबिक फौजी भी कहें इए बिलकुल साबिक फौजी भी है उमर का बेशतर हिस्सा जो है 37 साल फौज माशाओला, माशाओला असलियू कहा यह जाद है कि जो फ़ॉजी होता है वा हमेशा हॉजी रहता है, हर अशाम प्र नहीं। कर दो जह सकती है आप रटार को होते हैं एक है यह सार्विस टाइम होते हैं तो तो शेक्स्टीफाइव वार में फरेंट पे 65 वार खेमखरन के फ्रंट पर फ्रंट पर लड़ी माश्यागा और पहला जो हमला गया है उस वे मैं शामिल था खेमखरन की कस्टम पोस्ट पर अगले रोज खेमखरन शेहर केप्चर किया फिर आगे जगा थी असल उसतर वहां तक गए को जो पेश कदमी हुई तो उसमें और पहले ही दिन हमने हिंदुस्तानियों का स्मॉल आमस फायर तो खाने का फायर एर अटाइक सब कुछ जो है उनकी फूल स्ट्रेंड थी वह आपने बरदाश्ट की मतलब कर वहां जंग की तो फूल फ्लेक जंग थी दो मुक्तिर जंगों में आप शरीक रहे 65 की जंग और 71 की जंग यहां तियार जाले बड़े तो क्या ज़दबात थे पहली जंग के इस्तिताम पर और यह 71 की जंग के इस्तिताम नेकि जब पैसर की जंग थी वह पाकिस्तान की तारीख का एक हाई पॉइंट है पूरी कौम मुत्वाइद हो गई थी और जब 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 बहुत बह वी फॉज को रोका गया जब जंग खतम हुई तो उनका जादा एरिया हमारे पास था जादा प्रिजन हमारे पास थे जादा टैंक हम उनको तबाह किये थे जादा हवाई जाद हमने गिराए थे एक वर्ल्ड रेकॉर्ड का एमके अधाम मालम साब ने विदिन ए मिनिट पा प्लूटिकल जो है हम काफी आपको पता है बंगाल में जो अवामी लीग थी बंगाल की किसी पार्टी ने कोई सीट वेस्ट पाकिस्तान में नहीं जीती वेस्ट पाकिस्तान किसी पार्टी ने एक सीट वहां नहीं जीती तो मुझ तो प्लूटिकल तोड़ी जाना अपने दाइर हो गया था कि अगर दोनों करफ जमाते नहीं हैं वही मुल्क को मुझते रख सकती थे लेकि फिर भी अगर अकल से काम लिया जाता और तमाम लोग अपने जाती मफाद को पीछे पशे पुछ रखते सियासेदान भी और फौट के याया खान भी तो इस से हम बचे जा सक मुझीब को पावर दे देनी चाहिए थी तो आप क्या कहते है एक स्टर की जंग के बाद और जिन हालात के बाद बुट्टो साब ने क्या क्या को मुत्यद किया था या मेरे हादे बुट्टो साब ने उसके पाकिस्तान का जारे मुराल डाउन था उन्हें तुफ़ानी नुक्लियर पॉराम भी शुरू हुआ उनके उन जमाने में काफी खिल्माद था उनको लेकर आए शिमला मौइदा गाल शिमला मौइदा गाल जा एक सवाल और भी जैसे आता है मशाला आपने वो दौर देख रखे है अभी जाहरे निउस चैनल का दौर है एंटर्टेन्मे और वो रहा है तो क्या ऐसे है बिल्कुल भी वैसे हलात नहीं है लेकिन मतलब कि अगर आप यह कहें कि हमने एक स्यासी मसलत है मश्यकी पाकिस्तान है पावर का अगर वो 55 फीसद थे वेस्ट पाकिस्तान 45 पर्षिंट था उनकी मजार्टी थी से वन मैन वोट पर उनके सीट जादे थी तो मतलब अगर अभी भी हम स्यासी फैसले और स्यासी मसले स्यासी तोर पर फार्लिमेंट के अंदर अफाम और तफिम से नहीं निप्टाएंगे तो जहरे फिर वहां मुर्थ में बेचानी भी होगी और हराद भी खराम होंगी यह मतलब है कोई फिर्का वारियत और जहरे के उसमें तफर्रुका जब कौम में पड़ जाता है यह वो है लेकिन मतलब अगर पिछले चंद सालों में देखें तो यह जो ऑपरेशन चल रहा है हमारा नेशन एक्टन प्लैन चल रहा है ऑपरेशन जर्ब अगरा चला उससे पिछले सालों क पर निजर पर हालाद बहुत बेतर हो है अभी आपको पता है सवात निकल गया था वहां कि इसने शरी हकुमत कायम कर दी साथ बुजिस्तान चला गया वह निकल के सटल डिस्टिस्टिसम हमले करने शुरू हो गये हमारी पेसिस पर हमले जीएज कुई पर हमला अब आन बेस अब वो हलाद नहीं हैं अब बाया जो आख़ती है अब हमारी सब करेड़ है आवाम के उससा है पुलीस कभी है यह पुद्धकर करने और उससाआर है थो जो पकामिया रेंगे हमार्दयन आ थेमेगधर बहलति हम इस मौाली पहुत रहना चाहिए भीससे श्यर आममत चाह तो एक बेरिख की दरत चलते ए Кलत एक ब्रेक कि दुरत दूर्ब हो एपटर ऑप हमारे वह हुँए हुँए जिनका मदाब चेखते रहते हैं देखते रहते हैं वेलिकम बैक ईन हज़रात और जनाब मुईल 도 दिल हैदर साब हमारे धर्मान मौईजूद और बिलकुल दोस्ताना अंदाज है बिलकुल गारे बड़े दबंग फॉजी रहे हैं ये और बड़ी जिम्मेदारियां समाली है तो आज इनका जनरल पॉइंट ऑफ यू है हाँ अच्छा ये कौं गवर्नर भी रहा है आप मदीर दाखला भी रहा है जारे फॉजी भी रहा ह इसके लावा भी शमार जिम्मेदारियां और भी फलाई जिम्मेदारियां निबाते रहें तो कौंसे ओधे को एज्जाए कि आप ले जाता है अच्छा वैसे मैं बताओं आपकी बात फलाई जिम्मेदारी से कि फात्मीद फाउंडेशन के चेर्वेन है अब आगे चले अच्छा यह सवाल भीचे हो गया जिया किस और देखिए फाउज में 70 साल का नंबर सफर है और उसमें दो चार अपांटमेंट्मेंट्स ऐसी थी जिन में मिझे काम करने का लुट्फ आया एक तो था इंस्टर्टर जो है मिल्टरी अकैडमी में जहान नए केड़ेट्स आत एक परस्टर्टी ट्रांस्फार्म हो रही है और सिविल सेक्टर से आकर वो फोजी साचे में डाल रही है काकूल की बात करो काकूल में तीन साल इस्टर्टर रहा हूं लोग तो गवर्नर बनके एंजॉए करते हैं आपने अपने सवाल पूछ लिया है तो हमको चुके मौका पूछ जिन्देगी का मिला और सिविल सेक्ट का मिला गवर्नर के तौर पर जोवर्नर हाउस बहुत बड़ा होता है इंटिनर मिनिस्टर भी एक जिम्हदार पोस्ट है जिसके निजे तमाम पुलीस फोर्सिज आती है रेंजर आते हैं को गार्ड आता है स्काउट्स आते है मलेशी आता है लेकिन आप से क्या छुपाना जो मज़ा फोज की नौकरी का है जो मज़ा मेहनत की रोटी में पर बेट की इस तबादा भी यूसफ जई है और मेरी वालदा भी यूसफ जई है वालिद आफरी दी हुए तो आगरे की सब और एक शेर है कि आगरे की ओरतें आ घागरे जागरे घागरे जालिब यहां से भागरे तुप अधके माह ञिर माँ तुपास बलादा जियो बहुन को मैं ड á कि आगरा जो पी दर्वाने का वीरी वेरी ग्रेट फाइं लेड़े। मैंने बच्चों की फाउज ने गेर रखा है आप क्या सकते हैं लेकिन अपनी जो जिस पल्टन को मैंने कमांड किया जिन के साथ जंगे लड़ी उनके साथ रापता कायम है इस दवर 6 स्थमबर को डिफैसर पाकिस्तान डे में मुझे कोर्याट कॉर्टन मुल्तान वारों ने क साथ कि आप 6 स्थमबर हमारे साथ मनाएं मैं मैं तो मलीड बजाता हूँ यह उनकर नहीं नहीं हमारे पास आएं क्या आप हमारे डिविजिन के नीचे आपकी दोनों जंगे हैं क्या बाद्टन भी महा हैं तो आप यहां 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 पर आम्स और डिफैंस का एकुप्पें तो वह यह था कि आप इंस्ट्रक्टर भी रहे माशालला ट्रेनिंग कंसिल्टन भी रहे सब रहे तो कोई ऐसा होने हर शागर जिसने बड़ा नाम किया हो मुसीना फुला देता है ना उस्ताद का देखिए बात यह कि हमारे जो है मैंने तीन कूर्स पास आउट करा है 14 वार ने का दिल ने करना है मैं स्वी बात बता रहूं कि हमारे शू की वी आई पी शू है हमारा वारे लिए तो आप भी जवानी है तो जवानी बाते करते हैं हम अगले सेग्मेंट में तो मिलते हैं ब्रेक के बारे देखते रही है दैश का इंतिजार बिजार कर देता है माशूप का माशूप पता हैं किन माइनों में ले रहे हैं यह निए पीर साथ हो या कोई और हो जी एक पर फिर हज़रात में हम आगें आपके साथ और हमारे साथ माजूद हैं जी मुहिन उद्दीन हैदर साफ और आज जो गुष्टगू है और माशाओला जो इनकी शक्सियत का यह वाला पहली निकल कर आएगी मेरे ख्याल है कि लोगों को पता नहीं था कि जो शेर आपने कहा और जो मुस्कुरहाट याप बिखेर रहें तो हम आपको अपने एक सेग्मेंट में उल्जाना चाते हैं उसका नाम है फिलिंडी डैश इनका डैश होता है मेरा प्लाडी का अब आप देखिए अब दोनों से निवरत दो महाजों पर लगना पड़ेगा अब यहाज़ी डैश का इंतिजार बेजार करते हैं माशूप का माशूप माशूप पतनी किन माईनों में ले रहे हैं बाद माशूप पीर साफ हो या कोई और हो वाज़ी डैश के बगार नहीं रह सकता है क्या बाद माश वाजब आ खजा बिगार यूचा शजार कि ने बसकते हैं बोदेश के साथ को वक्त नहीं भूल सकता है बीवी, महरूमा बीवी के साथ गुजारा हो वक्त नहीं भूला क्या बार, माशाला उनके लिए पांच, छे, साथ दफ़ा दिन में द्वाइं करता हूँ क्या बार, और अल्लमिया से कहता हूँ अल्लमिया, अगर हमने तेरी नजर में कोई नेक काम किये हूँ तो हमें किसी खाविर समझे, हमारे गुनाओं को माफ करे और जन्नत में हमें जगा दे, तो मुझे बात कर नहीं बस एक वही बीवी दे दे मैं उससे से बहुत खुश हो रहा हूँ आमीन, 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 तो इसलिए उसके, मैं ने यह का, हमारे दोएँ आपके साथ क्या बात कर दोएँ थे का, लेकिन आप वही आते हैं डेश की तरह, जी जी डेश के बाद बहुत अच्छी नीद आती है जी एक्सेस के बाद क्या बात है करते हैं आभी जी हैं जी अबी गॉलब खutchक्टेर के आ रहा हूं सब क्या बात है जी itorsब अक्सेस करते हैं अक्स्राइस के बगाए तो गजारे नहीं डाइच से मिलकर सुकून मिलता है जी हाँ, मज़े तो आखकर जो सुकून मिलता है वो अपने ग्रैंज चिलने से मिलके बहुत सुकून मिलता है एक वक्त था जब बार बार डैश करता है जी हाँ, एक वक्त था अशा वाँ, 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 अक्सरसाइद करते हैं आप आपने ये वाली जो हिट लगाई ये डारेक्ट जो है वो डैश कर दी है फोल में थी पहुंच जी है अच्छा डैश की आदत सी पड़ गई है जी, डैश की आदत पड़ गई है हमको तो आजकर जो आदतें तीन ही पड़ी हुई है तीन है त्री जी की है एक गॉड ये अल्ला के जितने फराज हैं जहां तक वो पूरे कीजिए और दूसरा ग्रैट शिल्टन के साथ मेरे बहुत और तीसरा गॉल्फ अभी खेल के भाई त्री जी जी पर जन्दगी गुजर रही है बाकी लेकिन मैं सोशल काम बहुत कर रहा ह। इससे मुझे बहुत स्टून मिलता है जिस फाजी की जिंदगी पहले थ्री जी के साथ है गी थ्री जी खेसाथ अब एक गी थ्री जी के साथ 14 जी भी आपने लागी है बस आपका जी लगा रहा हैं, हम तो यह कहते हैं अलहम दिल्लब मैंने अपने लिए बहुत पाजिली मुस्फिया ढूंड रखी हैं फाथवीज फांडेशन हैं मैं बहुत तारी उनिवर्स्टियां और हॉस्पिरिल्स के बोर्ड ऑफ गवरनर्स पर हूँ मैं बहुत प्रिस्टीजियस इस मुल्क के ठिक टैंक्स हैं, उनके साथ इन्वाल्व हूँ मैं लेक्टर सर्क्रिट पर जाता हूँ, नीपा एड्मिस्टेडिय स्टाफ कालिज फॉजवालों के पास और मैंने च्छे गॉर्मिन्ट के स्कूल गरीब इलाकों में पिछले 20 साल से अडॉट के हुएं, उसमें बिल्डिंगे बनाते हैं, बाफ रूम बनाते हैं, पानी पिलाते हैं बच्चों को, मुझे बड़ी खुशी है, मेरे एक बच्चियों के स्कूल में, आर्स में 100% पर बच्ची दिल को खुश करती हैं आजकल, और कुछ नहीं, जिन बच्चों की, जिन एदारों की सर्परस्ती, आप जैसे लोग करते होगे तो उनका रिज़र्ट हैं बच्चों के हमारा बड़ा ख्याल किया, बन्दै नाच्वी से, अभी हम अपना लॉट आ रहे हैं, क्या बात है, डैश की वज़ा से कमजोरी महसूस करता है, बिया ये जो मुल्क के हाला बात हमाद देखते हैं, फरकावारियत के, और लोगों में मिलाबट देखते हैं, जौलत कमाने के लिए, तो कमजोरी महसूस करते हैं, बहुत हैं, जिन अगर पावर होती तो ठीक कर देते है जरूर ठीक करते हैं, बिलो जान से ठीक करते हैं, जाता है मुम्किन होता ठीक करते हैं, जब भी डैश मिलती है, लेड जाते हो, हाँ, जा भी दरख के छाओ मिलती है, हाँ, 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 अच्छी डैष एक ही बार जी भर के ख़र लेता हूँ नाश्टा हो सब्हूरीे झॉर से फिन दुंचे जो हुद हो जरा मैं जरा डिन लगता है wordt लाइए पॉर्टन मिल वाँ वाँ जिसको बैलनस होना चाहिए और जरूर होना चाहिए जिसको बैलनस होना चाहिए और जरूर होना चाहिए जिसको बैलनस होना चाहिए और जिसको बैलनस होना चाहिए जिसको बैलनस होना चाहिए जिसको बैलनस होना चाहिए जिसको बैलनस होना चाहिए जिसको बै उसमें लिखा है कि डैश के बाद फॉरान नहाता हूं जियां, जब एक्साइज करता हूं पसीना आ जाता हूं अब यह गौल्फ खेला है तो वहाँ से नहा के नमाज पढ़के आपके पास आद दो माशाला, माशाला, माशाला नमाज पढ़के मैं गॉल्फ खेलता हूँ फिर नहाता हूँ यह बड़ी बात है बड़ी खुश असलूवी से आपने जवाब दिये और हमारे जो जूमा इने भी सवाल थे लेकिन आप नहीं तो बता है बेगम साफ के इंतकाल होगा पना नहीं कौन से नाने की बात कर रहो भी क्या रहा है इस किसी सहसंदान का जिकर है यह वाली बाबा चैलिस टोर नहीं है वैलकम बैक इना अजरात और आप समझ गए हूंगे हमारा कौन सा सेग्मेंट है और यकिन एक बदर्ग छफियत हमारे दिरम्यान मौजूद है मौतरम भी है कई जिम्मेदार ओदो पे पाकिस्तान की पाकिस्तानी नसल को परमान चलाने में और इनकी तर्बियत में खासा बड़ा हिस्सा रहा है पाक्सान के डिफेंस में बड़ा हिस्सा है माशाला आज जो हम एक माशाला पाक्सान का एक मगामे दुश्मन तेड़ी निगा से नहीं देख सकता आला मशाला तो माशाला आपकी तर्वियत याफ्ता आपके बताए हुए रस्ते पर चलते हुए कई लोगों ने पाक्सान के मुस्ताहकम की है माशालाः शो एंड नहीं हो रहा है अच्छा इस स्टार्ट हो रहा है तो यह सेग्मेंट आप समझ गया हूंगे और सर आमें फखर आप पे भी और इस बात पी फखर है कि आप बुद्रक होते वे हम नौजवानों के तिर शे आड़े तेड़े सवालों के त इतना है पुद्रक नहीं हो मैं आप भी अपने अगर शनाक्तिकाट चेक कराएंगे तो बस ने तो आपके दयान में वह कानल तो नहीं कुझ रहा है शायद मेरी शादी का ख्याल दिल में आया है आज मम्मी डैड़ी ने चाहे पे बुलाया है तो क्या करना है भी इसको आप कानों पर पहन लीजें हम कुछ वर्ड्स आपके सामने कहेंगे उनको अपने गैस करना है गैस करना है क्या बोल रहा है जी हमारी आवाद ने आईगी आपको ठीक है ठीक है जी तो शुरू करते है थरी में बिलकुल मैं पहले पूच लूँ कहने से मुताले के पीमे के कि दुश्मन को अगर देख लिया तो उसकी गुफतो गोवी शयरी ना सिर्फ दुश्मन की नقल र हरकत बलके लिफ मुमिट क्या बाट है कि वुह है है हल्बात अचीन मैं पूच होगा अबसे अ मतन बिर्यानी मतन मिर्यानि मतन बिर्यानी क्या बात है बुगदाद के चौर ना है ? बुगदाद के चौर फिल्म है ? वाजपीस फंडेशन को बलड डोनेशन के लिए आएंगे ने करें ने ने बगदाद के चौर जेख मैं अपना मतलब बयाकर तो डोनेशन तो आपज़े किसी स्यास्थादान का जिकर है जोई चोर तो समझ रहाए। चोर बागदाद के चोर मेरे बारी के एंगौंण है मैं खाने पी रहता हूँ हैदरबादी बहगेरे बैगन बहगारे भगेरे भगारे बैगन बगारे बॉच्छाइड़ काüसे, खायगे भगारे इसमें पत्ली ककड़ी एफ पत्ली कखड़ी को हैं मेरे । मेरे खेर में मजनूर की पत्ली के खिकर तो नहीं है Dumasal insü , वाजंु बज्वाल। कि अस्तियारा को रातโजारा म।ंड को आपने चीचू की मलिया जहां पर बन रहा है आज तो आपके फोटो से परदश चल रहा है आप क्या बोल रहे हैं हमारा काम तो यह कि आपके शेकर देखके सोचे दिमाग में क्या सोच रहा है हमशी के बगार मुझे समझ जाएं किया मैं दिल दिमाग में हो रहा है तो इनका नाम आज से रखना चाहिए बाबा मुही ने देखना है जादू से नहीं तो मुझे ब्रेक करते हैं उसके बाद देले है जी और जब यह केड़ेट आए थे तो मैंने के सीजर केड़ेट इंचार्ज था मिल्टरी अकाड़मी में अच्छा हाँ तो मैंने से डिएर साथ सीनियर हूँ तो उन्से उस वक्त से राफ़ता रहा और उन्होंने पाकिस्तान के लिए जब यहां सदारा समाली तो काफी खिद्मात हैं उनकी औरतों को एमपावर्ड करने में और हायर एजूकेशन में लोकल बॉडी के बड़ा था निराम दिया था फुली रिफॉर्म्स की थी चैनल ये मिलिया को अजादी दे इसके काफे कामने की हैं लेकि जब जिसके कोने पर ठारा लिखा हो तो जब श्यास पर आफरी सेग्मेंट होगा मारा राखना पर फाहिए अगर आपको इन लोगों को अपनी फिल्म में लेना हो तो किस तरह की फिल्म मनाएंगे आचिफ अली दर्दारी शुए बखतर आयान अली इनका फिल्मों का टाइटल की नाम रखें बतायों सब्सक्राइब को बगार अगर ये लोग फिल्मे आएंगे मैं फिल्मे बनाने ही छोड़ दो जी एक बार फिर हम आगे हैं आपके साथ और हमारे साथ मौजूद है साबिक विफाकी वजीर दाखला और साबिक गवरनर सिंद और रेटाइड लेफरेंट जनरल मुईन अद्दीन हैजर साब जी सर हमारा आखरी सेग्मेंट है जी अब क्या करने लगे हैं हमारे साथ रैपिट फायर वही सवाल है रैपिट फायर है जी रैपिट फायर है तो हमारा काम है करना है यह इस वक्त डिफेंसिव हो जाए है अब रैपिट फायर है बस अब आपकी तैयारी पसंदीना एक्ट कौन रहाब दरीब कुमार अहां उनके बाद उसके बाद फिल्म स्टार कमाल थे लेकिन हम दो तो पुगर जादा पुरानी फिल्म में देखते हैं संतोष यहां संतोष अच्छे थे बहुत अच्छे मौमद अली मौमद अली बस गुट अगर आपको इन लोगों को अपनी फि पिल्म मनाएँएंगे ऊसिफ अली असिफ अली दर्दारी शृब अक्तर जुब अक्तर आयान अली इन का प्रेसफ अली दर्दारी की फिल्म को टाइटल क्या होगी बतरिए। आप चाप Genome विभी अगर यह लोग अन्य फिल्म आइखते अगर यह लोग फिल्म चार साइस की वो एजाद जिसने परेशान कर दिया हूँ वाटस अप अपरी एजान है झाप और भी हो घर लेकिन इस वाटस अपनों नो दुमाह खराब कियो है मैसेउस पे मैस डिलीट किये जाओ ओर तमाम दिमों खतम ही नहीं हो दिन भरी लग जाता है डिलीट करने में आज अगर आपको ये पता लग जाए कि पुदाना खासा जिंदेगी कल खत्म हो जाएगी तो आज के दिन कौन-कौन से काम तर लेगे सब्सक्सालाइए अपने दोस्तों से मिलेंगे अपने बैटों अबचों से मिलेगे अजलिए कि अजल्द के मादें क्या भाउArt मासयाला दोस्तों से भी और अल्लवा है अथर प्रेइडंट बनाएं आपको प्रेजिड रखें तो क्या कैथ कुछ कि अजिए मम्नून आएंगे यह पिशना अच्छे सदर जो हमारे मुलक के होते उनके पास पाबस तो खाथ होती नहीं है लेकिन इखलाकी टाकत उनके पास होती है और वह बहुत से ऐसे काम जो कि हुकुम्टों को करने का टाइम नहीं में ते जिसमें वेलफे के काम है इसमें लोगों को तालीप के तर्मत वजद्रा करना सहे की तर्मत वजद्रा करना जालत से निकालना और यह जो अंदे गविख इस उप इस तरगी बहुत सुषानिश कर रही हैं, उनका पैटन बनना, उनके सपरस्ति करना, जाना लोगों को मोटिवेट करना के इनको बहुत सपोर्ट करो चंदद हो, इस किसम के बहुत काम जो हैं, उगर्स और सदर कर सकते हैं, क्या बात, उनके करने भी चाहिए हैं, करने अब इतना अर्सा हो गया, रुमास का चप्टर बंग किये हुए, वहाँ, वाँ, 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 उनके बहुत शेयर याद थे, और हम नहोते, तो किसी और के चर्चे होते, खलकते शहर तो कहने को फसाने मांगें, उनको स्कैनल करने लिए, कोई ना कोई चाहिए, हम नहोते तो किसी और के चर्ट से होते हैं, खलकत शेहन तो कहने को फसाने मांगे, अगर वेगम नहीं, इसलिको भी रूठेयों को मनाना हुआ, तो कौन सा गाना को नागनाए वग से हुए ? लेकिन अभी ना कोई हमसे रूट रहा है ना किसी को मनाना पड़ा है मौजूद हो हालात में ये सवाल बेहसर है यारी मौजूद हालात में कहते हैं कि आपको ये मत्लूबा सहुलत मेहसर नहीं है बढ़ाय मेरे महिली कुछ दिर बात को लिए उमर तो ऐसी हो जो तिये कि दिल करता महभूब उरूठा ही रहा है अजय कभी कोई ऐसा काम जो दिल ना चाहते हुए भी करना पड़ा देखिए इंसान की जिन्दगी में और इंसान की रोजमर्ण रोटीन में बहुत से काम ऐसे होते हैं कि जो उसे करने पड़ते हैं लेकि उनको हम डल रोटीन कहते हैं यारी यारी इस दिल जान नहीं हो लेकिन आपको करना पड़ता है बहुत से करने को दिल नहीं चारा कि छुटी मना ओफना करो लेकिन डिस्प्रिंट कैथा नो चारो ना चार कैथा हा मतलब यह मतलब इसको बहुत से किसम के होते हैं उसको डल-डूटिन कहते हैं लेकिन उसको करना जरूरी होता है उसके किसी की साथ अगर लॉंग ड्राइफ पर जाना तो किस को ले जाए को सी दोस्त़ को ले जाएगे ज़ाएं कि से दोस्ता घुनिश पर इसकी बठाएगे एक ऑने इसके साथ करे एक है तो इसलिए इसे मेल धोस्तों ले जाएंगे परान आब बुल्दे को अपने से बना जेता है और वहादे कि बाते करते हो चले। बज़ा जाहरी तौर पर किसी इनी बुढ़हे दोस्ट को ले जाएंगे जाएंगे मतल़ हमारी दोस्त होगा और हमारी ओमर के होगा ना भाउ मतीर्ह, मतीर्ह, और वीना मलिक इनको किया मिशवरा देंगा? मश्वरा मेखाल में मुझसे पहले इनको लोगों ने दे दिया है और अपने उपर पियो मुश्वर बन के उनको का है को भी खट पर्टा लिया करो बेन मलिक साब को जाए था और मीरा को भी लोग कहते हैं कि भी शटल हो जाओ शादी कर लो अंग्रेजी कम बोला करो उसके मश्वरा लोगों ने दिया है मतीरा को मैंने को देख तो है कोई खातून है को तीवी शुव पर आती है वो खास अंदास से बोलती है यहाँ और नाइट शू पी होस्टिंग करती थी जिससे वो मश्वर होई बतलब इनका मश्वरा यह कि लोगों ने जो मश्वरा देया उनका मश्वरा मान लो मेरा तो मश्वरा यह है कि हम यह समझते हैं कि बज़रूं के सामने ऐसी बात नहीं करना चाहिए वो उनको जानते नहीं होंगे लेकिन सर जानते हैं ये बड़ी बात है लेकिन सर जानते हैं ये बड़ी बात है लेकिन सर जानते हैं ये बड़ी बात है लेकिन सर जानते हैं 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 लेकिन सर जानते तो बहुत शुक्रिया हमार साथ मौजूद रहे आप बड़ी अच्छी बैते हो यह और बड़ी नॉलिज मिली हमें और फिर एक फॉजी की जंदेगी बारे में भी जोशु जजबे के बारे में भी पता चला थैंक यू सो मज़ आप तश्रीफ लाए बहुत शुक्रिया अजराए अजराए